नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel right study में। दोस्तों, आज हम मई माह के जो भी दिवस होते हैं उन दिवस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो भी जयंती आती हैं या फिर जिस बारे में भी दिवस आता है या किसी की स्मृति दिवस आता है तो उनके बारे में डिस्कस करेंगे जो भी प्रमुख हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है एक मई को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, इंटरनेशनल लेबर डे, एक मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। और छः मई को मनाया जाता है motilal नेहरू जयंती। motilal नेहरू का जन्म हुआ था छः मई को, तो इनकी याद में motilal नेहरू जयंती मनाई जाती है छः मई को। नेक्स्ट है आठ मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस डे मनाया जाता है। रेड क्रॉस डे आठ मई को याद रखें ऐसे। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ग्यारह मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे। बारह मई को बारह मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल नर्स डे, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, बारह मई को इंटरनेशनल नर्सेस डे। पंद्रह मई को विश्व परिवार दिवस यानी world family day. World family day कब? पंद्रह मई को। सत्रह मई को विश्व दूरसंचार दिवस, world telecommunication day. World telecommunication day कब? सत्रह मई को। विश्व दूरसंचार दिवस सत्रह मई को मनाया जाता है। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बेल आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, 21 मई को क्या मनाया जाता है? आतंकवाद विरोधी दिवस, एंटी टेररिज्म डे। और इसके साथ एक और दिवस मनाया जाता है, राजीव गांधी स्मृति दिवस, राजीव गांधी memorial day. कब मनाए जाते हैं ये दोनों दिवस? 21 मई को। 22 मई की बात आती है, 22 मई को मनाया जाता है राजा राम मोहन जयंती। राजा राम मोहन जयंती कब मनाई जाती है? 22 मई को। और दोस्तों 27 मई को जवाहरलाल नेहरू का जन्म हुआ था, तो इनकी याद में जवाहरलाल नेहरू स्मृति दिवस मनाया जाता है 27 मई को। 31 मई को, थर्टी फर्स्ट मई को विश्व धूम्रपान निषेध निषेध दिवस, वर्ल्ड no smoking day, इकतीस मई को मनाया जाता है वर्ल्ड no smoking day. अब दोस्तों बात आती है पिछले क्वेश्चन की, जो आपके लिए कल क्वेश्चन दिया गया था, इसका आंसर आपके लिए कमेंट में करना था। कमेंट बिल्कुल आए हैं और सही आए हैं। क्वेश्चन था, उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया की सीमा को क्या कहा जाता है? दोस्तों, उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया की सीमा को कहा जाता है अड़तीसवीं समांतर रेखा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। आपके लिए स्क्रीन पर दिख रहा होगा किसने सही आंसर किया है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। अब दोस्तों, आज का क्वेश्चन आपके लिए, आज का क्वेश्चन है, पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी कब होती है? किस दिवस को, किस दिन को पृथ्वी और सूर्य के बीच की अधिकतम दूरी होती है? जैसे यदि सूर्य है और पृथ्वी है तो यदि ये इस टाइप से चक्कर लगाती है तो कब सबसे दूर पृथ्वी होगी, किस दिन? ये आपके लिए कमेंट करना है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।